हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका टीम स्वरम में बात करने वाले हुए अपना जो यहाँ से मैच नंबर आठ रहने वाला है किस किस के बीच में। एक तरफ यहाँ से आपको देखेगी हैदराबाद, दूसरी तरफ है मुंबई। अब क्या आज के लिए जो है इस मैच के रिलेटेड पूरी प्रेडिक्शंस रहती है, क्या टीम बना सकते हो, कौन से खिलाड़ी है जो चल सकते हैं। रोहित का मैंने ऑलरेडी आपको मैच के शुरुआत में बताया था पिछले मैच के, जब जीटी के अगेंस्ट में मैच था कि बार रोहित भाई इस बार बढ़िया यहाँ से खेलने वाले हैं और देखो रन बनाए ना। अब आज के लिए वो कौन सा खिलाड़ी बनता है जो कि डिफरेंशियल हो सकता है, जो कुछ आपके लिए अलग करता हुआ दिख सकता है, या कौन आज के लिए ग्रैंड लीग के सीवीसी रहेंगे, सारी बातें करेंगे आगे। तो वीडियो को आखिर तक देखना और साथ ही साथ आगे वीडियो में गिव अवे भी है तो पूरा देखोगे तभी मिलेगा। और आगे वीडियो में एक और सरप्राइजिंग चीज़ है आपके लिए, उसका थोड़ा सा हिंट देता हूँ कि एक रुपये में सोचो अगर आपको ये जीतने को मिल जाए कि भाई एक करोड़ रुपए का प्राइज़ आप एक रुपये में जीत सकते हो, तो फिर है ना ज़बरदस्त बात। I know कि विश्वास नहीं होगा बट बट ये बात सच है और आगे इस बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो आखिर तक वीडियो को देखोगे तो आपको ये भी समझ आएगा और बाकी स्टैट्स एंड सारी चीज़ें मैच के रिलेटेड तो फिर बात करने ही वाले हैं। बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाफट से कर लो और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना ताकि आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। बाकी चलते हैं ज़रा भी मैच के ऊपर और उससे पहले एक और चीज़ जो रह गई है, बताओ क्या रह गया, Telegram Channel डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लेना। क्योंकि देखो ज्वाइन करने का रीज़न आपको बताता हूँ, ऐसे ही थोड़ी हवाबाजी, क्योंकि वहाँ पर जितनी भी अपडेट्स आती है, देखो मैच से जस्ट पहले जो अपडेट्स है या टीम्स है, pitch report है, वो सब चीज़ें कुछ अपनी लाइव में कवर हो जाती है। ठीक है, जब अपन लाइव करते हैं कुछ वीडियोज़ में हो जाती है, बट स्टिल जो pitch report जब मैच से एग्जैक्ट पहले आती है ना, वो आपको मिलती है Telegram Channel पे, क्योंकि वो इतनी जल्दी अपलोड हो नहीं पाती है, यूट्यूब पर तो नहीं होगी ना, तो सारी चीज़ें मिलती है टेलीग्राम पर जो आ, बाद में जो भी अपडेट्स आती है, तो इसीलिए ज्वाइन करके रखो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, इवन फर्स्ट कमेंट में भी है। बाकी बात करें अपने मैच की, S R H versus M I seven thirty इस बार मैच होगा। अभी तक हमने देखा है कि होम ग्राउंड वाली टीम जो है वो विन कर रही है, अब होम ग्राउंड की बारी है यहाँ से हैदराबाद की। पिछली बार हार गए थे ये अगेंस्ट के के आर, कुछ एक छोटे से मार्जिन से मैं बोल सकता हूँ जीत सकते थे, बट हार गए। अब यहाँ से बारी है हैदराबाद की मैच होस्ट करने की अगेंस्ट mumbaiindians। वहीं पर अगर हम बात करें 71 मैचेस हो चुके हैं इस ग्राउंड पर, 32 बैटिंग फर्स्ट ने, 38 जीते बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने। यहाँ पर भी एज यूजुअल चेज करने वाली टीम थोड़ा सा एडवांटेज में रहती है, बट हाँ अंडर एस्टिमेट मत करना बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम को यहाँ से। उसके अलावा स्कोरिंग पैटर्न के अंदर हम बात करते हैं, 35 मैचेस हो चुके हैं, सॉरी 35 टाइम्स 150 से नीचे टोटल रहा है, जो कि एक बहुत बड़ी बात है 71 मैचेस में, क्योंकि अगर आधे मैचेस में यहाँ से 150 से नीचे बन रहा है तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं कभी कभार ऐसा ज़रूर होता है कि बैटिंग कोलैप्स हो जाता है, ठीक है। तो आज के लिए कहीं ना कहीं ग्रैंड लीग की जो टीम्स है वो थोड़ा ऐसा ध्यान में रखकर बनाना कि बैटिंग कोलैप्स भी हो सकता है, जो कि नॉर्मली यहाँ पर होता है, क्योंकि पहले यहाँ पर ना बड़े छोटे छोटे जो टारगेट है वो तक डिफेंड कर देती थी हैदराबाद की टीम।
बाकी 169 से 150 टू 170 जो है 10 बार बना है, 170 टू 190 12 टाइम्स जो है स्कोर बन चुका है एंड अबाउट स्कोर 190 बना है यहाँ से 14 टाइम्स, तो अच्छा स्कोर भी ज़रूर आपको देखने को मिलता है। बाकी अगर हम प्रीवियस मैचेस की बात करें जो कि रिसेंट मैचेस वेन्यू पर हुए हैं, तो देखो प्रीवियस मैचेस की जब हम बात करते हैं तो एटीन ऑफ मई को यहाँ पर मैच हुआ था हैदराबाद और आरसीबी के बीच में, जहाँ पर 186 बनाए थे हैदराबाद की टीम ने, बट आरसीबी ने कंफर्टेबली चार बॉल रहते चेज कर दिया था, चार विकेट पेस के थे, तीन विकेट उस मैच में स्पिन के देखने को मिले थे। अब ये भी याद रखना यहाँ पर स्पिन भी वर्क करती है, अभी पिछले कुछ टाइम में थोड़ा सा कम हुआ है ज़रा स्पिन का यहाँ पर जलवा, बट पहले काफ़ी ज़्यादा होता था। अब फोर्थ ऑफ मई को मैच हुआ था, ये सारे पिछले साल के मैचेस है, बट हाँ एज यूजुअल अभी फ्रेश ट्रैक रहेगा तो रन बन सकते हैं, ये भी एक बात ज़रूर आप नोट करके चलना। बाकी के के आर ने वन सेवेंटी वन बनाए, एस आर एच चेज नहीं कर पाई, बारह विकेट पेस के थे, चार विकेट स्पिन के थे। थर्टीन ऑफ मई को मैच हुआ, एस आर एच ने वन एटी टू बनाए, एल एस जी ने भाई टारगेट बड़ी इजीली चार बॉल रहते चेज कर दिया, तीन विकेट ही खोए थे, तीन विकेट पेस और देखो छः विकेट स्पिन के, यहाँ भी आपको छः विकेट स्पिन के देखने को मिल जाते हैं। अभी हाल फिलहाल एस आर एच का जो रिकॉर्ड है इस ग्राउंड पर वो ज़्यादा अच्छा रहा नहीं है, लाइक ये मैच वो हारे, ये वाला मैच भी वो हार गए थे, यहाँ भी हारे और यहाँ भी आपको हारते हुए दिखते हैं। तो एस आर एच का रिकॉर्ड रिसेंटली इस ग्राउंड पर उतना बेहतर नहीं दिखा है जितना पहले होता था। बाकी हाँ हम पिच की बात कर रहे थे तो 19 विकेट स्पिन के हैं, 25 विकेट आपको पिछले चार मैच में पेसर्स के देखने को मिल जाते हैं, जिसमें सबसे अच्छी बात पता है क्या है कि फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग में दोनों में आपको विकेट देखने को मिलते हैं। लाइक पहले इनिंग के स्पिन में 11 विकेट है, सेकंड में 8। पेसर्स की बात की जाए पहले इनिंग पेसर्स 14 और सेकंड इनिंग पेसर्स के हैं 11 विकेट यहाँ से। उसके बाद में आते हैं यहाँ से sunrisershydrabad की जो आज के लिए Playing11 आपको देखने को मिल सकती है। अब यहाँ से आपको मयंक अग्रवाल, उसके बाद में अभिषेक शर्मा, अभिषेक शर्मा वैसे एज अ इम्पैक्ट प्लेयर आ सकते हैं, तो ये भी ज़रूर आप नोटिस करके चलना है यहाँ से, ठीक है। वैसे अभी के लिए मैंने ऐसे Playing11 कुछ डिज़ाइन किया कि पहले अगर बैटिंग आती है हैदराबाद की तो ये आपको Playing11 देखने को मिल सकती है, जिसमें बॉलिंग करते वक्त फिर यहाँ से क्या होगा ना कि अभिषेक शर्मा बाहर जाएंगे और टी नटराजन आपको जो है वो Playing11 में आते हुए दिख जाएंगे, ठीक है, ये चीज़ हो सकती है। तो 12 खिलाड़ी मानकर चलना कि भाई 12 खिलाड़ी खेल रहे हैं, जिसमें इंक्लूडिंग बारहवां जो है हमारे पास में टी नटराजन रहने वाला है। मयंक अग्रवाल है 32 बनाए, अभिषेक शर्मा के नाम भी यहाँ से स्कोर ठीक था। उसके बाद में त्रिपाठी ने बनाए थे भाई 20 रन, मार्करम की तरफ से सिर्फ 18 देखने को मिले थे पिछले मैच में, बट हाँ ओवरऑल मैं बोल सकता हूँ फॉर्म ठीक है, बट सबसे बड़ी चीज़ ये रही है ही कि मार्करम ने बॉलिंग नहीं कराई थी, तो एज अ बैटर ही इंक्लूड करके चलना मार्करम को। बाकी त्रिपाठी एज यूजुअल कंसिस्टेंट रहता है रन बनाने में, 20 इन्होंने बनाए थे। हेनरिच क्लासन की तरफ से जो है 63 रन जो है देखने को मिले और ज़बरदस्त भाई पारी रही। हेनरिच क्लासन का इवन हैदराबाद के ग्राउंड पर जो रिकॉर्ड है ना वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, तो डेफिनेटली आज के लिए एक जीएल टीम्स में सीवीसी रहेगा ही रहेगा। अब्दुल समद बहुत नीचे है वैसे, 15 रन है। शाहबाज अहमद एक ही ओवर कराया गया, जो थोड़ा सरप्राइजिंग मूव रहा कि भाई खिलाए भी प्लेयर को और सिर्फ ओवर एक ही कराया गया, अदरवाइज इनकी जगह पर फिर एक प्रॉपर बैटर को या फिर एक अच्छे इनसे बेहतर ऑलराउंडर को जो है शामिल किया जा सकता था। रन 16 दिखे, अब खिलाड़ी ठीक है बट सातवें नंबर पर सिर्फ as a batter I don't think उतना कोई अच्छा ऑप्शन है, बट हाँ एक ओवर कराया था, मे भी ज़्यादा करा दे इस मैच में। जीएल वगैरह के लिए ही रखना है, एसएल के लिए मैं उतना प्रेफर यहाँ से जो है शाहबाज अहमद को नहीं करने वाला हूँ।
उसके बाद में यहाँ से मार्को यंसन है, एक रन विकेटलेस रहे ये भी। रिसेंटली अगर हम इनका फॉर्म देखें तो मार्को यंसन का आपको फॉर्म काफ़ी ज़्यादा बेहतर देखने को मिलता है। इस ग्राउंड पर लास्ट सीजन इन्होंने जो विकेट्स वगैरह है वो ठीक ठाक लिए थे, इवन अगेंस्ट मुंबई भी इनके नाम विकेट्स हैं। पैट कमिंस सिर्फ एक ही विकेट इनके नाम रहा और चेंज कर नहीं पाए यहाँ से डेस्टिनी जो थी ना हैदराबाद की पहले मैच में। आ, बाकी यहाँ से भुवनेश्वर कुमार विकेटलेस। बट एक और चीज़ भुवनेश्वर कुमार के बारे में आपने देखा पिछले मैच पर रन बहुत पड़े भुवनेश्वर को, चार ओवर में पचास रन दिए थे। बट उसी में एक और चीज़ जो नोटिस करने वाली थी, क्योंकि वो तो एक ओवरऑल स्टैट हो गया कि चार ओवर में चलो पचास दिए थे, बहुत महंगा साबित हुआ, विकेट नहीं मिले। बट जो तीन ओवर थे ना वो काफ़ी किफ़ायती डाले थे इधर से भुवनेश्वर कुमार ने। वो नाइनटीन ओवर इनका वापस से आया, पैट कमिंस ने दिया और फिर यहाँ से रन पड़ गए। I think Pat Cummins को भी समझ लेना चाहिए कि भाई भुवनेश्वर कुमार को नाइनटीन ओवर नहीं देना है, दिया तो भुगता भाई ने। बट हाँ, भुवनेश्वर कुमार तीन ओवर काफ़ी ज़्यादा सही रहे थे। और एक और चीज़, मुंबई की टीम जो है शुरुआत में कहीं ना कहीं एक विकेट वो ज़्यादातर मोस्ट ऑफ the matches में वो एक ना एक विकेट चाहे रोहित का चाहे फिर ईशान किशन का जाता ही है। तो भुवनेश्वर कुमार या फिर मार्को एंसन यहाँ से इंपॉर्टेंट बनते हैं वो एक विकेट के लिए। बाकी यहाँ से मयंक मार्कंडे है, दो विकेट एज यूजुअल पिछले मैच में इंपॉर्टेंट भी थे और दो विकेट निकाले भी, इस मैच में भी उतने ही इंपॉर्टेंट है मयंक मार्कंडे। ये है हैदराबाद की तरफ से जो पूरी Playing11 है। टी नटराजन ने विकेट अच्छे निकाले, तीन विकेट इनके नाम रहे थे, ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं आज के लिए भी। भुवनेश्वर कुमार वगैरह को ट्राई नहीं करते हुए, पैट कमिंस नहीं लेते हुए, नटराजन इंपॉर्टेंट है। आ, उसके बाद में उमरान मलिक को बाहर बैठाया गया था, वानिंदु हसरंगा भी टीम के साथ में है नहीं। ट्रेविस हेड मे भी प्रेफर किए जाए यहाँ से मार्करम की जगह पर, चांस थोड़े कम है बट जो मेरे को लगता है हो सकता है ये चेंज, थोड़े बहुत चांस इस चीज़ के ज़रूर बनेंगे कि ट्रेविस हेड Playing11 में आ जाए। रिसेंटली इन्होंने चार ही खेले, आ, जो एक बोलते हैं ना लिमिटेड ओवर क्रिकेट, तो तैंतीस पैंतालीस चौबीस और चार का स्कोर रहा था। अनमोल प्रीत सिंह है, अब चूंकि मयंक अग्रवाल है, अभिषेक शर्मा है, ट्रेविस हेड है, अनमोल प्रीत सिंह के थोड़े चांस यहाँ से कम बनते हैं वैसे खेलने के, बाकी डिसेंट बैटर है ये। उपेंद्र यादव यहाँ से विकेट कीपर है, खिलाड़ी तो ठीक है, डोमेस्टिक में रन भी इनके नाम काफ़ी अच्छे हैं। ग्लेन फिलिप्स यहाँ से रहने वाले हैं। रिसेंटली ग्लेन फिलिप्स ने बॉलिंग नहीं कराई है बट जो बैटिंग से अच्छा परफॉर्मेंस रहा है वो बहुत खूब है। चालीस बयालीस छब्बीस सत्तर है इनका स्कोर, दो में इन्होंने उन्नीस बनाए जिसमें एक बार not out भी रहे थे। उसके अलावा वॉशिंगटन सुंदर है, आपको ना दो मैच में विकेट दिखेंगे, बाकी मैचेस में आपको वॉशिंगटन सुंदर दिखते हैं विकेटलेस। यहाँ से ना कुछ ज़्यादा अच्छा फॉर्म वॉशिंगटन सुंदर का बहुत लंबे टाइम से रहा नहीं है, विकेट्स वगैरह इनके नाम ज़्यादा नहीं आए हैं। उसके बाद में यहाँ से के नितेश रेड्डी है, साठ रन जीरो, एक रन जीरो, दो रन एक विकेट है, एक विकेट डिसेंट खिलाड़ी। सनवीर सिंह है, right hand bat right arm medium, कभी कभार बॉलिंग कराते हैं, विकेट वगैरह भी मिल जाते हैं। बाकी एज अ बैटर अगर मैं बात करूं तो ठीक ही है, तीन मैच में रन नहीं है, दो में इन्होंने 75 और 35 बनाए हुए हैं। उसके अलावा फजल हक फारूकी ऑब्वियसली नई बॉल के साथ में बॉलिंग करेंगे अगर खिलाए जाते हैं तो। रिसेंटली अगर बात की जाए तो भाई ठीक ठाक विकेट आपको फजल हक फारूकी का ऑलमोस्ट हर मैच में देखने को मिल जाते हैं, सिर्फ एक ही मैच विकेटलेस है, बाकी आपको हर मैच में एक ना एक विकेट लेते हुए दिखा है। जयदेव उनादकट है यहाँ से लेफ्ट आर्म पेसर। अब इनके खेलने के चांस मेरे को थोड़े से कम लगते हैं, बट इन केस अगर जयदेव उनादकट खेले तो आपकी जीएल टीम में सीवीसी होना चाहिए, क्योंकि उनादकट भाई जब बॉलिंग करते हैं ना तो या तो चार ओवर में पचास खाते हैं, साठ खाते हैं, या फिर कभी कभार ऐसा होता है कि उसकी स्लोअर वन इतनी अच्छी चलती है कि भाई सामने वाली टीम विकेट पे विकेट दे जाती है उनादकट को। तो दोनों साइड रहती है उनादकट की यहाँ से, तो इसी वजह से एक सीवीसी ज़रूर कर लेना इन केस अगर खेलता हुआ दिखे Playing11 में। अगर एज अ इम्पैक्ट प्लेयर भी है तो भी उतना भरोसा नहीं, बट अगर Playing11 में है तो बिल्कुल कर सकते हो। आकाश सिंह है left arm pacer, decent bowler है। आ, बाकी जे सुब्रमण्यम इधर से लेग ब्रेक बॉलर है। टीएनपीएल का आप इनका रिकॉर्ड देख रहे हो, एक मैच में चार है, बाकी सब में लाइन से एक एक विकेट इन्होंने निकाला हुआ है। तो ये तो है हैदराबाद की तरफ से भाई जो पूरी आपको Playing11 वगैरह सब चीज़ें देखने को यहाँ से मिलती है। अब अगर इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स जो ऑब्वियसली बनते हैं बहुत ही ज़्यादा, I think एक अभिषेक शर्मा है, उसके बाद में राहुल त्रिपाठी है, एडन मार्करम है, हेनरिच क्लासन है। बॉलिंग सेक्शन में मार्को एंसन अब लास्ट मैच विकेट विकेटलेस रहे थे, बट मार्को एंसन इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि जब अगर इनकी बैटिंग आ जाती है तो ये वो रन बनाने में भी थोड़े बहुत जो है यहाँ से कामयाब रहते हैं, तो उस चीज़ के भी पॉइंट्स आपको दे सकते हैं। बाकी भुवनेश्वर कुमार अगर भरोसा करना है तो, अदरवाइज सेफ ऑप्शन में फिर मयंक मार्कंडे एंड टी नटराजन का नाम आता है। अब आते हैं ज़रा नेक्स्ट निकलकर दूसरी टीम की जो हमारी Playing11 रहेगी, बट उससे पहले अगर हम बात करते हैं यहाँ से आपके काम की बात जो कि रहने वाली है My11Circle पर एक ज़बरदस्त ऑफर। और वो ऑफर क्या है, वो ऑफर सबसे पहले तो बता दूं सिर्फ अपने सब्सक्राइबर्स के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान में रखना, तो डिस्क्रिप्शन में दिया गया लिंक My11Circle का, डाउनलोड कर लो, रजिस्टर करो, और एक घंटे में अगर आप रजिस्टर करते हो, ठीक है, सिर्फ एक घंटे के लिए ऑफर रहेगा, तो जल्दी जल्दी करना और फटाक से एकदम ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जब ज्वाइन करोगे ना तो सिर्फ आपकी जो एंट्री फीस है वो एक ही रुपये रहने वाली है। सोचो अगर आप कोई बहुत ही आपके दिमाग में आ रहा है एकदम अलग रिस्क की टीम बनानी है मेरे को आज के लिए, बट पचास रुपये नहीं लगाने क्योंकि नुकसान हो सकता है, क्योंकि वह टीम लास्ट में भी आ सकते हैं। एक रुपये लगाकर यार टीम ज्वाइन करो ना, जहाँ पर अगर चल गए तो सीधा आपको एक करोड़ जीतने का मौका है, इवन उससे ऊपर भी प्राइजेज है, तो भाई ज़बरदस्त आपके उस मौके रहने वाले। और इवन एक और फ़ायदा बताता हूँ, नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन के लिंक से डाउनलोड करने का आपको मिलता है ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मेरी तरफ से, मतलब आप जितना भी deposit करोगे उसमें बीस परसेंट और मेरी तरफ से जोड़ के आपके वॉलेट में आ जाएगा। बट ये सिर्फ उन्हीं के लिए जिन्होंने डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जो है डाउनलोड किया है My11Circle को, और साथ साथ जो कोड दिया हुआ है मैंने उसको यूज़ किया हुआ है। एंड बाकी पंद्रह सौ रुपये का बोनस भी मिलेगा। अब बोनस का देखो फाइनल जो एक फ़ायदा होता है ना वो ये होता है कि आपकी जो एंट्री फीस है उस पर थोड़ा थोड़ा जो है यहाँ से फ़र्क पड़ जाता है, एक डिस्काउंट की तरह यूज़ होता है मोस्टली कैश बोनस। बट जो फ़ायदे की ज़्यादा बात है ना वो एक रुपये एंट्री फीस और बीस परसेंट एक्स्ट्रा कैश। अब आते हैं ज़रा आगे चलकर यहाँ से mumbaiindians की तरफ से क्या Playing11। तो ईशान किशन भाई यहाँ से पहले मैच में तो हालांकि जीरो पर आउट हो गए, ज़्यादा कुछ खास कर नहीं पाए जितनी लंबी प्रैक्टिस इन्होंने अभी ब्रेक में की थी। बाकी रोहित शर्मा वही अपने मूड में दिखे भाई, फोर्टी थ्री, इनको कोई शौक नहीं है, पचास करना है साठ करना है, आओ अच्छी शुरुआत दो और यहाँ से निकल लो, ठीक है। रोहित शर्मा आपको पूरे सीजन में ही ये चीज़ करता हुआ दिखेगा, ठीक है। तो रोहित शर्मा डेफिनेटली एक टीम में रख सकते हो, अगर रिस्क लेना है तो एज अ वाइस कैप्टन भी, क्योंकि अभी फिलहाल अभी रोहित शर्मा खेलते हैं एकदम फ्री माइंड, कोई टेंशन नहीं, आओ खेलो और भाई दो चार छक्के मारो।
बाकी उसके बाद में नमन धीर को खिलाया गया। ये थोड़ा सा एक कंट्रोवर्शियल, मेरे को ज़्यादा ना ना कंट्रोवर्शियल तो क्या, बट एक्सपेक्टेड था नहीं कि नमन धीर को यहाँ से मौका मिलेगा, क्योंकि नमन धीर से ज़्यादा बेटर ऑप्शंस है मुंबई के पास में यहाँ से डोमेस्टिक खिलाड़ी खिलाने के लिए। बाकी एक बारह सत्रह नौ इनका पिछला था, पिछले मैच में उन्होंने बीस रन साथ साथ एक और भी कराया था। Right hand bat off break bowling करते हैं, डिसेंट खिलाड़ी है, बट स्मॉल लीग के लिए मैं इवन प्रेफर नहीं करूंगा। Dewald Brevis as a impact, अगर Playing 11 पहले होती है, सॉरी अगर बैटिंग फर्स्ट होती है तो आपको जो है ये सीधा टीम में दिखेंगे, और अगर बैटिंग सेकंड होती है तो maybe as a impact player आ सकते हैं। फोर्टी सिक्स इन्होंने बनाए थे, बस इनिंग थोड़ी सी स्लो रह गई थी। उसके बाद में यहाँ से तिलक वर्मा है पच्चीस छब्बीस फिफ्टी टू इनके तरफ से रिसेंट जो रहा है, एंड काफ़ी ठीक ठाक बैटिंग में बोल सकता हूँ की थी, पच्चीस रन बनाए थे और कैचिंग से जो पॉइंट दे गए थे, तो ओवरऑल जो पॉइंट्स थे वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर थे तिलक वर्मा के। Tim David as usual performance दिया नहीं, ग्यारह रन बनाए। टिम डेविड का परफॉर्मेंस कभी कभार ना बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड जाएगा, वो वाली बात है। हार्दिक पांड्या सातवें नंबर पर, ये तो थोड़ा सा एक डिसीजन I don't think बहुत लोगों को पसंद नहीं आया होगा कि हार्दिक पांड्या भाई खुद को सातवें नंबर पर खिला रहे हैं। मे बी नमन धीर को बाहर करके इस बार हार्दिक पांड्या प्रमोट हो सकते हैं बैटिंग में, पांचवें या छठे नंबर पर आ सकता है, तो ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान में रखना अगर कैप्टन बना रहे हो तो हार्दिक पांड्या को। बाकी बॉलिंग का भरोसा है नहीं, पिछले मैच में बॉलिंग की शुरुआत की थी, मार बड़ी पड़ी थी, इस बार हो सकता है शुरुआत करे ना करे, क्योंकि कहीं ना कहीं बड़े सवालों के घेरे में चले गए पांड्या इस बार, वो शुरुआत में बॉलिंग करके कि भाई मैं कप्तान मैं करूँगा पहले बॉलिंग। उसके अलावा यहाँ से शम्स मुलानी को खिलाया गया, शाम से बोलने वाला था मैं, एक रन जीरो विकेट इनकी तरफ से रहा। बॉलिंग वैसे ठीक ठाक सी थी, ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं, बट डिसेंट बॉलिंग इन्होंने की थी। पीयूष चावला एक विकेट। अब चूंकि ये स्पिन ना कहीं ना कहीं वो जो लेग स्पिनर है उनको हल्की फुल्की मदद ज़रूर प्रोवाइड करती है, तो पीयूष चावला में भी आपको एक से दो विकेट इस मैच में लेते हुए दिख सकते हैं। आ, बाकी जसप्रीत बुमराह है तीन विकेट एज यूजुअल इस मैच में भी ऑप्शन है और सीवीसी के लिए भी बनेंगे, क्योंकि हमें पता है हैदराबाद की टीम विकेट भी गंवाती है, बुमराह उसके लिए परफेक्ट बनते हैं। एक सीवीसी करने के लिए गेराल्ड कोएट्ज़ी की तरफ से बॉलिंग ठीक रही थी, दो विकेट इन्होंने भी निकाले थे और यही चीज़ एक्सपेक्टेड भी थी कि भाई दो जो ये पेस डुओ बनेगा ये बहुत बढ़िया बॉलिंग करने वाले। As a impact player Mumbai की टीम में ल्यूक वुड रहेंगे। अब ल्यूक वुड ने शुरुआत जो ओवर की थी ना, शुरुआत अगर आपने मैच देखा हो, जो शुरुआत रही थी इनके ओवर्स की बहुत बढ़िया रही थी। मतलब ऐसा था कि साहा एकदम क्लूलेस हो गए थे इनकी बॉलिंग के सामने, अच्छी पेस के साथ में डाल रहा था, ठीक ठाक लाइन लेंथ के साथ में डाल रहा था, बट कुछ कुछ बॉल ख़राब भी दी जिसकी वजह से इनको रन भी पड़ गए, but at the end wicketless रहा था। और रिसेंट फॉर्म में अगर आप देखोगे ल्यूक वुड का तो आपको एक विकेट है या फिर विकेटलेस है, दो ही चीज़ें देखने को मिलती है, कोई ऐसा तीन चार विकेट की तरफ है नहीं कोई भी ऐसा मैच। बाकी यहाँ से केविन मफाका है, left arm pacer, under 19 cricket world cup में जो थे ये हाईएस्ट विकेट टेकर थे, बॉलिंग ठीक ठाक करते हैं। बाकी उसका बाद मोहम्मद नबी है, टीम में भी खिला सकती है में भी नहीं, दोनों चीज़ें रहेगी। रोमारियो शेफर्ड, मोहम्मद नबी पिछले मैच में एज अ इंपैक्ट प्लेयर थे और टीम खेली थी तीन ओवरसीज खिलाड़ियों के साथ में, ठीक है। एक तो कोएट्जी था, एक टिम डेविड था और एक यहाँ से डेवाल्ड ब्रूइस था। तो हो सकता है वह इस मैच में किसी को भी मौका मिल जाए यहाँ से, सॉरी बल्कि दो भी नहीं, डेवाल्ड ब्रूइस भी एज अ इंपैक्ट प्लेयर आया था। ल्यूक वुड, गेराल्ड कोएट्जी एंड उसके बाद में टिम डेविड, तीन ही ओवरसीज़ के साथ में जो है टीम खेली थी और मे भी हो सकता है इस मैच में भी तीन ही ओवरसीज़ के साथ में खेले। अगर पहले बैटिंग होती है तो ये तीन ओवरसीज़ हो सकते हैं और अगर पहले बॉलिंग होती है तो उस केस में David, Coetzee and Luke Wood हो सकते हैं। तो वो एक जो ओवरसीज़ की जगह है वो यहाँ से बचती है। तो as a impact player Nabi, Shepherd, Brevis, Wood सबके चांस बनते हैं यहाँ से। तो mumbaiindians के ऐसे इम्पैक्ट पे ज़्यादा रिस्क लेना मत, बट स्टिल अगर ले रहे हो तो मैं आपको बता देता हूँ, मोहम्मद नबी ऑब्वियसली एक डिसेंट पिक यहाँ से निकलने वाले हैं, बट वही है बैटिंग बहुत नीचे है तो शायद आप उतने ज़्यादा पॉइंट इनसे एक्सपेक्ट ना करना। And same goes for Romario Shepherd, but Shepherd का बस एक फ़ायदा है कि लास्ट में बॉलिंग करती है ना, ये डेथ में विकेट निकाल लेता है एक ना एक विकेट। आप रिसेंट में देखोगे तो ऐसा ही दिखेगा, दो रन दो विकेट, छियासठ रन दो, तीन रन जीरो, दस रन एक और यहाँ से फिर ग्यारह रन एक विकेट है। आकाश मधवाल चांस कम है बट आकाश मधवाल ने इसी टीम के अगेंस्ट में चार विकेट निकाले थे एक बार। आ, बाकी नेहल वधेरा है, श्रेयस गोपाल है as a leg break bowler. Shreyas Gopal के नाम में जो विकेट्स आते हैं तो वो तीन चार आ जाते हैं कभी कभी, वरना फिर वही एक जीरो एक जीरो के साथ में। विष्णु विनोद है, डोमेस्टिक में ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। सूर्य कुमार यादव खेलेंगे नहीं, शिवालिक शर्मा है, forty two thirty one run दो विकेट है, सैंतीस इक्यावन का कुछ स्कोर है और थोड़ा सा फ्लॉप भी है, थोड़ा चले भी हैं, दोनों चीज़ें, बट वही है खेलने के चांसेस कम रहने वाले हैं। बट एक और चीज़, पांड्या की कप्तानी और भरोसा नहीं किया जा सकता किसको खिला दे। Nuwan Thushara right arm pacer, ये एक बॉलर कमाल का है यहाँ से। लास्ट अभी इन्होंने रिसेंटली एक हैट्रिक भी निकाली थी, बट मेरे को पर्सनली नुवान तुषारा का बॉलिंग एक्शन हो, बॉलिंग हो, लाइन लेंथ हो, सब बढ़िया लगता है यहाँ से। कंसिस्टेंट बॉलर है। इन केस अगर स्मॉल लीग टीम में आता, मतलब अगर ऐसा है कि Playing11 में आता है तो स्मॉल लीग टीम में बिल्कुल हम प्रेफर कर सकते हैं यहाँ से नुवान तुषारा को। बाकी कुमार कार्तिकेय काफ़ी अच्छा बॉलर है वैसे, ठीक है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स। उसके अलावा अर्जुन तेंदुलकर और अंशुल कंबोज है। अब अर्जुन तेंदुलकर तो तुम्हें पता है कि किस मजबूरी में खिलाया जाता है। बाकी आते हैं ज़रा नेक्स्ट अपने भाई टीम वेन्यू स्टैट्स के ऊपर। 51 मैचेस यहाँ से खेले हैं हैदराबाद ने, इकतीस जीते हैं। शुरुआत इनकी बहुत अच्छी रहती थी, आ, मतलब अगर मैं दो तीन सीज़न पहले चला जाऊँ, जब राशिद खान, डेविड वार्नर, शिखर धवन, दो तीन से भी थोड़ा पहले चला जाऊँ तो भाई ऐसा है कि एकदम ज़बरदस्त टीम हुआ करती थी हैदराबाद। और हैदराबाद को हैदराबाद में हराना बहुत मुश्किल काम हुआ करता था क्योंकि ये 120 का टारगेट भी डिफेंड कर लेते थे, बट अभी इनसे 180 भी डिफेंड नहीं होते हैं, तो रिकॉर्ड थोड़ा सा ख़राब हो चुका है। बाकी 12 में से 8 जीते हैं mumbaiindians ने, 4 हारे हैं, तो ऑब्वियसली मुंबई का रिकॉर्ड काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। तो मे बी आज के लिए अभी तक जो वो होम स्ट्रीक वाली चल रही है ना कि जो भी होम टीम है वो जीतती है, वो शायद आपको टूटती हुई दिख जाएगी। mumbaiindians के जीतने के चांसेस ज़्यादा रहने वाले हैं। टीम की आ, बाकी अगर यहाँ से रन्स की बात की जाए, रोहित शर्मा 22 मैच में 592, अकेले mumbaiindians की तरफ से यही है जिन्होंने रन्स बनाए हुए हैं इस ग्राउंड पर। 32.89 का एवरेज है। बाकी मयंक अग्रवाल 15 मैच में 345, 24 का एवरेज। हेनरिच क्लासन देखोगे 5 मैच में भाई ने 250 बना रखे हैं, शतक भी है उसमें शामिल, 50 का एवरेज है एकदम ज़बरदस्त यहाँ से।
डिफरेंशियल वाइस कैप्टन रहेगा, कैप्टन के लिए तो उतना नहीं, but vice captain definitely try कर सकते हो। राहुल त्रिपाठी दस में वन सेवेंटी टू, मार्करम छः मैच में वन फोर्टी नाइन, अब्दुल समद के नाम चार मैच में यहाँ से आपको 99 रन देखने को मिल जाते हैं। बॉलिंग सेक्शन की बात करें, भुवनेश्वर कुमार ऑब्वियसली भाई शुरुआत से ही खेल रहे हैं, हाईएस्ट विकेट टेकर है इस ग्राउंड पर, 45 इनिंग में 43 विकेट्स है, बट साथ ही साथ महंगे भी रहते हैं, स्ट्राइक रेट भी उतना अच्छा नहीं है, तो अगर रिस्क लेना हो तो ड्रॉप करने का वो भी बिल्कुल ऑप्शन है। चावला के नाम 14 मैच में 14 विकेट, जैसा हम बोला कि लेग ब्रेक बॉलर यहाँ पर अच्छा करते हैं। इवन मयंक मार्कंडे के नाम भी आप देखोगे तो छः मैच में दस विकेट है, ठीक है, दोनों स्पिनर्स के। जसप्रीत बुमराह आठ मैच में आठ विकेट, मोहम्मद नबी के नाम छः मैच में सात विकेट्स है, क्योंकि ये भी SRH से खेल चुके हैं पहले, और टी नटराजन सात मैच में सात विकेट और मार्को एंसन के नाम है चार मैच में छः विकेट्स इस ग्राउंड पर। उसके अलावा देखो हेड टू हेड की बात करें तो 21 मैच है जिसमें से नौ जीते हैं SRH की टीम ने, बारह जीते mumbaiindians ने। mumbaiindians यहाँ पर थोड़ा सा आगे निकल कर आती है तीन मैच के साथ में। बाकी इस ग्राउंड पर आठ मैचेस हो चुके हैं दोनों टीम्स के बीच में, बराबर बराबर स्कोर चल रहा है, जो भी जीतेगा वो थोड़ा सा आगे निकल जाएगा, इस ग्राउंड की बात कर रहा हूँ सिर्फ। एंड बाकी अगर रन्स की बात की जाए हेड टू हेड में तो वहाँ भी रोहित शर्मा सबसे ऊपर है, इक्कीस इनिंग में चार सौ नौ रन है। यहाँ थोड़ा सा एवरेज मैं बोल सकता हूँ कम है, वेन्यू पर तो बत्तीस का था, बट यहाँ एवरेज इनका सिर्फ बाईस का रहता है। ईशान किशन ने दस मैच में टू एटी वन रन बनाए हैं ट्वेंटी एट के एवरेज के साथ में। मयंक अग्रवाल ने दो मैचों भाई एक सौ इकतीस अगेंस्ट मुंबई SRH की तरफ से दो ही मैच खेले हैं मयंक अग्रवाल ने, और दोनों ही मैच में भाई रन्स है इनके नाम। एक मैच में 83 थे और एक मैच में जोड़ लेना थर्टी वन प्लस आठ फोर्टी एट रन थे इनके नाम, ठीक है, यहाँ से। आ, उसके अलावा हार्दिक पांड्या बिल्कुल ही एकदम कंप्लीटली क्लूलेस mumbaiindians की तरफ से खेलते हुए अगेंस्ट हैदराबाद यहाँ से हार्दिक पांड्या ने बिल्कुल भी रन्स नहीं बनाए हैं। दस मैच में मात्र एक सौ छह रन, भाई सब इतने तो बॉलर के भी होते हैं यहाँ से, ठीक है। <laughs> दस मैच में एक सौ छह रन है इनके नाम। राहुल त्रिपाठी दो मैच में 83 और टिम डेविड की बात की जाए तो दो मैच में यहाँ से 62 रन इनके नाम है। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो उसमें भुवनेश्वर कुमार अगेंस्ट मुंबई थोड़ा सा मैं बोल सकता हूँ रिकॉर्ड बेहतर है, चौदह मैच में उन्नीस विकेट है। जसप्रीत बुमराह तेरह मैच में सोलह विकेट के साथ में। हार्दिक पांड्या ने बॉलिंग से भी कुछ नहीं किया, आठ मैच में पाँच विकेट है, हालांकि पूरे ओवर भी नहीं कराए तो एवरेज स्ट्राइक रेट ठीक ठाक सा देखने को मिल जाता है। उमरान मलिक तीन मैच में चार विकेट, अट्ठाईस का यहाँ से जो है आपको देखने को मिलेगा एवरेज। जितनी तेज़ी से बॉल डालते हैं उतनी तेज़ी से बैट्समैन बाहर मारता है। आकाश मधवाल एक मैच में चार विकेट है और उसके अलावा पीयूष चावला तीन मैच में तीन विकेट के साथ में। तो भाई ये रहते हैं अभी के लिए हमारे जो हेड टू हेड लीडर्स है बॉलिंग सेक्शन से। उसके अलावा अगर हम प्लेयर बैटल की बात करें, ईशान किशन को बड़ा परेशान करते हैं पैट कमिंस, जो कि शुरुआत में बॉलिंग कर सकते हैं, और दूसरी तरफ से यहाँ से वानिंदु हसरंगा छोड़ देते हैं इनको। उमरान मलिक ने दो बार आउट किया हुआ ईशान किशन को। हार्दिक पांड्या अगेंस्ट भुवनेश्वर कुमार चौदह बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं। रोहित शर्मा अगेंस्ट वॉशिंगटन सुंदर दो बार आउट हुए हैं और इवन पैट कमिंस के सामने भी दो बार आउट हो चुके हैं। दूसरी टीम से अगर हम बात करें, मयंक अग्रवाल को जसप्रीत बुमराह ने दो बार आउट किया है और अगर यहाँ से अगर भाई हार्दिक पांड्या समझदारी ना दिखा के जसप्रीत बुमराह यहाँ से जो शुरुआत में बॉलिंग करने आते हैं तो हाई चांसेस रहेंगे मयंक अग्रवाल के आउट होने के। बट अगर हार्दिक पांड्या वापस से वही कि भाई मेरी कप्तानी मेरी बॉलिंग सबसे पहले, तो फिर उस केस में हो सकता है मयंक अग्रवाल को एक अच्छा स्टार्ट मिल जाए।
और बाकी एडन मार्करम जो है वो शेफर्ड के अगेंस्ट में दो बार विकेट गंवा चुके हैं। उसके अलावा टीम की बात करते हैं अब ज़रा, तो क्लासन को रखा है मैंने यहाँ से, ठीक है, क्लासन को पिक किया हुआ है, ईशान किशन को विकेट कीपर में रखा है। बैटर सेक्शन में मेरे पास में एडन मार्करम और रोहित शर्मा हो जाते हैं। Allrounder section Hardik Pandya, Marco Jansen, Abhishek Sharma, Coetzee और बुमराह दोनों को रखा है। बाकी भुवनेश्वर कुमार नटराजन है। भुवनेश्वर की जो जगह पर हो सकता है मैं बाद में चेंज करके मयंक मार्कंडे को पिक कर दूँ, तो ये एक चेंज यहाँ से बनता है टीम में, ठीक है। बाकी आ, उसके अलावा ईशान किशन अगर रिस्क लेना है तो, क्योंकि हो सकता है पैट कमिंस यहाँ से शुरुआत में आउट कर दे, उतना अच्छा रिकॉर्ड ईशान किशन का था नहीं पैट कमिंस के सामने। तो ये जाती है अभी के लिए टीम। कैप्टन किया मैंने बुमराह को, वाइस कैप्टन में गया हूँ रोहित शर्मा के साथ में। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए अदर ऑप्शंस भी बनते हैं, जैसे एक तो यहाँ से हेनरिच क्लासन का ही हो गया है, सेकंड ऑप्शन हार्दिक पांड्या का ऑब्वियसली रहने वाला है। तो ये हो जाती है टीम। बाकी आपको पता है कि My11Circle भाई आपको आज के लिए ऐसा है कि एक रुपये में ग्रैंड लीग जीतने का मौका दे रहा है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड कर लेना। और साथ साथ लिंक से डाउनलोड करते हो, रजिस्टर करते हो तो ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश भी जो आपको मेरी तरफ से मिल सकता है deposit, आपके पहले deposit पर। तो जल्दी जाना, कर लेना डाउनलोड। बाकी ये तो हो गई देखो इस मैच की बात और सारी चीज़ें। वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है तो फटाक से कर लो। एंड बाकी ऑल the best इस मैच के लिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।